Branchesofphilosophy. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि philosophy की ब्रांचेस कौन-कौन सी हैं, इसकी कौन-कौन सी शाखाएँ हैं और इसकी एजुकेशन में क्या इंपॉर्टेंस है। तो आप इस वीडियो को आखिरी तक देखिए और कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तब भी कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। तो इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। Branchesofphilosophy. तो अगर हम philosophy की ब्रांचेस की बात करते हैं तो there are five primary categories और branchesofphilosophy. तो कौन-कौन सी हैं? फर्स्ट है एपिस्टेमोलॉजी, ज्ञान मीमांसा। सेकंड मेटाफिजिक्स है, थर्ड है एथिक्स, नैतिकता, फोर्थ लॉजिक, तर्क, और फिफ्थ है एस्थेटिक्स, सौंदर्य शास्त्र। तो philosophy की ये फाइव ब्रांचेस हैं। अब हम एक एक ब्रांचेस की बात करेंगे कि क्या है, आ, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो हम एक एक करके हम सभी ब्रांचेस के बारे में जानेंगे, समझेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम एपिस्टेमोलॉजी की बात करते हैं, ज्ञान मीमांसा की बात करते हैं, तो एपिस्टेमोलॉजी जो ये philosophy की ब्रांच है, ये किसकी बात करती है? तो it is the study of knowledge. कि जो एपिस्टेमोलॉजी है किस चीज़ की स्टडी करता है? नॉलेज की, कि नॉलेज क्या है, नॉलेज का सोर्स क्या है, नॉलेज हमें कैसे मिलती है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर हम एपिस्टेमोलॉजी में ढूंढते हैं, ठीक है। तो it is the study of knowledge, it deal with the process by which we can know that something is true. तो एपिस्टेमोलॉजी क्या है? एक स्टडी की नॉलेज है, it is the study of knowledge, एक ज्ञान का अध्ययन है, ठीक है। और इसमें यही चीज पता लगाई जाती है कि नॉलेज का सोर्स क्या है। तो epistemology is a branch of philosophy that investigates the origin, nature, methods and limits of human knowledge. Okay, तो ये आपको क्लियर हुआ कि एपिस्टेमोलॉजी है, इसको एक लाइन में डिफाइन करना है तो it is a study of knowledge, कि नॉलेज क्या है, नॉलेज का सोर्स क्या है, नॉलेज हमें कैसे मिलता है। ओके, तो हम अब आगे देखते हैं। It addresses question such as, तो इसमें कुछ क्वेश्चंस जिस पे बात की जाती है, कौन-कौन से क्वेश्चन है, जैसे मैंने आपको अभी बताया, what can I know, मैं क्या जान सकता हूँ, ठीक है, इस दुनिया में जानने के लिए क्या-क्या है, और how is knowledge acquired, कि नॉलेज को किस तरह से एक्वायर्ड किया जाता है, ज्ञान को कैसे, कैसे प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो नॉलेज का सोर्स क्या है, एक क्वेश्चन है एपिस्टेमोलॉजी में, ये क्वेश्चन अक्सर आता है कि how is knowledge acquired, कि नॉलेज का सोर्स क्या है। तो इसका आंसर भी आ, इसमें है कि नॉलेज का सोर्स क्या-क्या है। तो इसमें भी दो ग्रुप है, ठीक है। एक ग्रुप मानता है कि जो नॉलेज का जो सोर्स है वो क्या है, हमारा माइंड है, रैशनलिज्म, ठीक है। It believes that knowledge is gained primary through the mind, कि एक ग्रुप है जो मानता है कि जो नॉलेज का सोर्स है वो माइंड है, वो बुद्धि है, ठीक है। लेकिन एक दूसरा भी ग्रुप है जिसको हम कहते हैं empiricism it believe that all our knowledge comes from our five senses कि जो अनुभववाद है, ठीक है, जो एम्पिरिसिज्म है, ये क्या मानता है, इसका ये बिलीव है कि सोर्स ऑफ नॉलेज हमारी क्या है, सेंसेस है, इंद्रियाँ हैं, ठीक है। तो एपिस्टेमोलॉजी में जब हम बात कर रहे हैं कि it is the study of knowledge, कि नॉलेज की स्टडी है, कि नॉलेज का सोर्स क्या है, तो इसमें बात की जाती है कि नॉलेज के दो सोर्स हैं, एक क्या है, एक हमारा माइंड है और दूसरा क्या है, हमारे सेंसेस हैं। तो हमें जो भी नॉलेज मिलती है हमारे माइंड के थ्रू मिलती है, हमारे सेंसेस के थ्रू मिलती है। इसीलिए अगर हम इसको एजुकेशन से लिंक करें तो इसलिए स्कूल में, कॉलेज में बच्चों को जो भी चीज़ें सिखाई जाती है उनको सेंसेस के थ्रू सिखाई जाती है, माइंड एक्टिविटी के थ्रू सिखाई जाती है। तो इस तरह से बच्चों को माइंड और सेंसेस दोनों तरह से ही बच्चों को नॉलेज दी जाती है, उनको सिखाया जाता है, ठीक है। तो एपिस्टेमोलॉजी क्या है, स्टडी ऑफ नॉलेज, और नॉलेज के सोर्स कौन-कौन से हैं, माइंड और सेंसेस। ओके, तो ये चीज आपको क्लियर हुई। और इसी में, इसीलिए हम देखते हैं स्कूल में बच्चों को तरह तरह के एक्टिविटीज कराई जाती है ताकि उनकी जो, जो सेंसेस हैं, ठीक है, वो एक्टिव हों और उनको चीज़ों को एक्सपीरियंस करके, करके चीज़ों को सीखें। और साथ के साथ माइंड एक्टिविटीज़ भी होती है, कॉम्पिटिशन होते हैं, इस तरह से चीज़ें हैं ताकि बच्चों को उसके माइंड के थ्रू या सेंसेस के थ्रू बच्चों की नॉलेज को इन्हेंस किया जाए, बढ़ाया जाए। ओके, अब philosophy की जो सेकेंड ब्रांच है मेटाफिजिक्स, तत्व मीमांसा। तो एपिस्टेमोलॉजी जो है स्टडी ऑफ नॉलेज है, तो मेटाफिजिक्स क्या है, ठीक है। तो the word metaphysics derives from the Greek word meta which means beyond and physics which means nature. कि मेटाफिजिक्स क्या है कि जो हमें दिख रहा है, जो, अ, हमें दिख रहा है, जो नेचर, जो फिजिक्स, ठीक है, जो ये फिजिकल वर्ल्ड है, इसके अलावा भी बियॉन्ड द नेचर, ठीक है, बियॉन्ड द फिजिक्स, तो इसके अलावा भी तो इसमें किस चीज का पता लगाया जाता है कि it is a branch of philosophy that tries to answer the question what is real, कि रियल क्या है, रियलिटी क्या है, वास्तविक क्या है, जो हमें दिख रहा है क्या यही रियल है, रियलिटी है, या इसके अलावा भी कुछ और भी रियल है। तो मेटाफिजिक्स में इसी चीज की बात की जाती है, philosophy की ब्रांच है जिसमें बात की जाती है कि रियल क्या है, वास्तविक क्या है। ओके, तो इट, अ, अगर हम, हम इसको कहते हैं, इसको अगर हम डिफाइन करने की कोशिश करें तो metaphysics is the study of reality, कि तत्व मीमांसा वास्तविकता का ज्ञान है। ओके, तो epistemology is the study of knowledge and metaphysics is the study of reality. It deal with the fundamental question of reality, कि यह वास्तविकता के मूलभूत प्रश्नों से संबंधित है।
The metaphysical issue most discussed are the existence of God, soul and the afterlife. कि इसमें सबसे ज्यादा जो बात की जाती है कि सोल क्या है, गॉड क्या है, ठीक है, हमारी जो अभी जो लाइफ है इसके बाद भी क्या कोई लाइफ है, ये जो ऐसे क्वेश्चन है मेटाफिजिक्स में इन्हीं चीजों की बात की जाती है। जो हम जिस वर्ल्ड में रहते हैं क्या यही एक रियल वर्ल्ड है या इसके अलावा भी कोई और दुनिया है। आपने देखा होगा नासा है, इसरो है, लगातार इस तरह से जो स्पेस सेंटर में वहाँ पे भी उनके सेंटर हैं, अक्सर मतलब इस रिसर्च में लगे हुए हैं कि इस वर्ल्ड के अलावा भी क्या और भी दुनिया है, कितनी दुनिया है, ठीक है। तो जो हमें दिख रहा है इसके बियॉन्ड कि रियलिटी जो हमें दिख रही है क्या वही है या उसके अलावा भी कुछ है, क्या गॉड का एग्जिस्टेंस है या सोल का एग्जिस्टेंस है या नहीं है। तो इन्हीं चीजों पर जो है मेटाफिजिक्स में बात की जाती है, ठीक है। तो मेटाफिजिक्स क्या है? The study of reality. तो कई बार स्कूल में भी हम देखते हैं कि बच्चों को वास्तविक या रियलिटी क्या है, तो बच्चों को भी इस तरह से कई बार एक्टिविटी दी जाती है, चीज़ों को कराया जाता है, उनको प्रोजेक्ट वर्क दिए जाते हैं, उनको असाइनमेंट दिए जाते हैं ताकि बच्चा खुद से चीज़ों को ढूंढे, सर्च करे, चीज़ों का पता लगाए। ओके, तो हम आगे बढ़ते हैं। It examines the true nature of reality whether visible और इनविजिबल। जैसे मैंने आपको बताया कि ये वास्तविकता की वास्तविक प्रकृति की जांच करती है, चाहे वो दृश्यमान हो या अदृश्य हो। Okay, physics study the laws of the external form of existence, metaphysics think over the real essence of thing. कि भौतिक विज्ञान अस्तित्व के बाहरी रूपों नियमों का अध्ययन करता है, लेकिन मेटाफिजिक्स जो तत्व मीमांसा है वो चीजों के वास्तविक सार पर सोचता है कि एक्चुअल में रियल क्या है, जो दिख रहा है वही है या उसके अलावा भी कुछ है। फिजिक्स तो क्या है, जो दिख रहा है उसकी बात करता है, लेकिन ये जो दिख रहा है वो भी और जो नहीं दिख रहा उसकी भी बात करता है। जैसे हम अपने अर्थ की बात करते हैं, क्या और भी बहुत सारे अर्थ हैं, हो सकते हैं, तो इस पे भी इस इस पे भी रिसर्च किया जा रहा है, पता लगाया जा रहा है। Okay, the subject matter of metaphysics includes the self, the world and the God. कि तत्व मीमांसा के विषय क्या है? आत्मा, संसार और ईश्वर। ठीक है। It addresses question such, तो इसमें जो कुछ क्वेश्चन है तो मैंने कुछ क्वेश्चंस इसमें दिए हैं ताकि आपको और चीजें अच्छे से समझ में आ जाए। Is the world one और मैनी, क्या ये दुनिया एक ही है या एक से अधिक है? अक्सर आपके भी मन में ऐसे क्वेश्चन चलते होंगे। What is reality, वास्तविकता क्या है? What is truth, सत्य क्या है? Who I am, मैं कौन हूँ? Is there a God, क्या इस दुनिया में भगवान है? ठीक है, तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है मेटाफिजिक्स में, इसी का आंसर ढूंढने की कोशिश की जाती है, की जा रही है और आगे भी चलती रहेगी। Okay, और अलग अलग फिलोसफर्स हैं अलग अलग philosophy हैं, सबने इसके बहुत सारे आंसर दिए हैं कि is the world one और मैनी। तो कई ये है कि जो ये वर्ल्ड है, कुछ philosophy कहती हैं कि एक ही है, लेकिन कुछ कहती हैं कि नहीं, there are two types of world, spiritual and physical. Physical जो दिखता है और स्पिरिचुअल जो दिखता नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन है, आप अलग अलग philosophy को पढ़ोगे तो सबने इन क्वेश्चन को अपने अपने तरीके से एक लॉजिक के साथ इसका आंसर दिया है। ओके, अब हम थर्ड बात करते हैं एथिक्स की, नैतिकता। The word ethics is derived from the word ethos which means character. तो एथिक्स का रिलेशन, संबंध किससे है? कैरेक्टर से है। ओके, तो in this way ethics is the science of human character, habits and behaviour, की नैतिकता मानव चरित्र, आदतों और व्यवहार का विज्ञान है। तो इसलिए ethics is also called moral philosophy, तो इसलिए नैतिकता को नैतिक दर्शन भी कहा जाता है। तो मैं मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हमने इपिस्टेमोलॉजी की तो स्टडी ऑफ नॉलेज, हमने मेटाफिजिक्स किया तो study of reality, and ethics की, की किया तो एथिक्स क्या है? It is the science of human character, habits and behaviour. ठीक है, ethics is the study of right और रॉन्ग, कि नैतिकता क्या सही है क्या गलत है उसकी स्टडी करता है। ओके, तो यहाँ तक क्लियर हुआ। अब हम आगे आते हैं लॉजिक। लॉजिक क्या है? तो देखो, कोई भी रियलिटी जब कोई चीजें तब प्रूफ होती है जब उसके पीछे कोई लॉजिक हो। आप सब बहुत जगह स्कूल में होंगे, कॉलेज में होंगे, डिबेट कंपटीशन में जाते होंगे, तो डिबेट कंपटीशन में भी अक्सर वही जीतते हैं जिनके पास अपनी बात को प्रूफ करने के लिए लॉजिक होता है। तो लॉजिक भी philosophy का बेस है। हर philosophy जितनी भी अलग, चाहे इंडियन हो चाहे वेस्टर्न हो, जो भी फिलोसफर्स रहे हैं उन्होंने अपनी बात को प्रूफ करने के लिए लॉजिक दिया है, और जहाँ पे लॉजिक नहीं वहाँ पे रियलिटी नहीं। अगर हम कोर्ट में केसेस को भी देखते हैं तो जो लॉयर होता है अपनी बात को लॉजिक के साथ कह सक प्रूफ करता है, वही जीतता है। तो philosophy में लॉजिक की बहुत इंपॉर्टेंस है। तो logic is the study of right reasoning, कि तर्क सही विचार का अध्ययन है। Logic is the science of reasoning और आर्ग्यूमेंट, की तर्क वितर्क का विज्ञान है logic. Logic is the basis of all knowledge, तो बिल्कुल सही है कि लॉजिक जितनी भी नॉलेज उसका बेस है, बिना लॉजिक के नॉलेज जो है उसको आप सही नहीं कह सकते। It is hence called the science of sciences, इसलिए इसको हम विज्ञान का भी विज्ञान कहते हैं। ठीक है, तो इतना क्लियर हुआ। अब हम आगे देखते हैं। It helps in avoiding error and arriving at correct generalization in every field of education, कि तर्क का ज्ञान त्रुटि से बचने और शिक्षा के हर क्षेत्र में सही सामान्यीकरण पर पहुंचने में मदद करता है। तो एज ए टीचर आप क्लास में कुछ भी बच्चों को सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, तो उसके पीछे लॉजिक जरूर बताइए कि अगर ये ऐसा है तो क्यों है, ताकि आप अपनी टीचिंग को इफेक्टिव बना सकें और बच्चों को सही नॉलेज दे सकें। तो नॉलेज जो भी बात कहें, एक लॉजिक के साथ कहें।
God, uh, sorry, uh, good logic includes the use of good thinking skill and the avoidance of logic fallacies. कि अच्छे तर्क में अच्छी सोच कौशल का उपयोग और तर्क के पतन से बचना शामिल है। तो जो भी बात कहें एक लॉजिक के साथ कहें, एक तर्क के साथ कहें। ओके, अब जो philosophy की जो फिफ्थ ब्रांच है एस्थेटिक्स, सौंदर्य शास्त्र। ओके, तो एस्थेटिक्स क्या है, सौंदर्य शास्त्र क्या है? तो aesthetic is a branch of philosophy under which questions related to art, literature and beauty are discussed. कि यह दर्शन की एक शाखा है जिसके तहत कला, साहित्य और सुंदरता से संबंधित प्रश्नों पर विवेचन किया जाता है कि आ, सुंदरता क्या है, ब्यूटी क्या है। ठीक है, कोई भी हम बात करते हैं लिटरेचर की बात करते हैं, आर्ट की बात करते हैं, तो उसको जब हम फील करते हैं तो उसको फील करने के बाद मन में एक जो आप कहोगे कि एक हैप्पीनेस आती है, एक अच्छी फीलिंग आती है। तो इन चीज़ों का, इस ब्यूटी का इसमें आ, क्या किया जाता है, स्टडी की जाती है। ठीक है, तो aesthetic studies how artist imagine, create and perform works of art. कि सौंदर्य शास्त्र अध्ययन करता है कि कैसे कलाकार कला के कार्यों की कल्पना, निर्माण और प्रदर्शन करते हैं। जैसे इस इमेज, इस इमेज में आपने एक पैरोट को देखो तो आप इसको ध्यान से देखो तो कितना कलरफुल है। जब जो फोटो जिसने इस फोटो को क्लिक की होगी तो उसने आ, आ, मतलब उसके मन में भी इस तरह का होगा ना कि हाँ इसकी जो ब्यूटी है, कि इसकी जो, इसका जो कलर है, जैसे नॉर्मली पैरोट ग्रीन कलर के होते हैं, लेकिन इसमें स्काई ब्लू भी है, ऑरेंज भी है, रेड भी है, ग्रीन भी है। तो इसको देखकर मन में एक अंदर एक अच्छा जो फील आता है, तो एस्थेटिक में इस इस तरह की है कि जो आ, जो फोटोग्राफर रहा होगा उसकी अपनी क्या मतलब सोच होगी इस फोटो को खींचने की, और देखने वाले ने जब इसको देख देखते होंगे तो उनके मन में किस तरह की फीलिंग आती है। तो इन चीज़ों का एस्थेटिक सौंदर्य शास्त्र में अध्ययन स्टडी की जाती है। Okay, it studies what people see, hear and what happens in their mind when they look at pictures, listen to music, read and understand poetry. किसमें स्टडी की जाती है कि जब भी हम किसी पिक्चर की तरफ देखते हैं, कोई म्यूजिक सुनते हैं, कोई डांस देखते हैं, ठीक है, कुछ पढ़ते हैं, कोई पोएट्री हम पढ़ते हैं, तो हमारे मन में किस तरह की फीलिंग आती है। जैसे आपने इसमें एक इमेज देख रहे होगे, इसको देखकर आपके मन में क्या आ रहा है, हैप्पीनेस की फीलिंग आ रही है, किस तरह की फील आती है, तो उसकी स्टडी इसमें की जाती है। It is also study how people feel about art and how art can affect their mood, beliefs and attitudes towards life. कि यह भी अध्ययन करता है कि लोग जब कला के बारे में कैसा महसूस करते हैं, जो डिफरेंट फॉर्म आर्ट है उसके बारे में कैसे महसूस करते हैं, कैसे कला जो है आर्ट है हमारे जीवन पर, हमारे व्यू ऑफ थिंकिंग पर किस तरह से वो अपना इफेक्ट डालता है, किस तरह से प्रभावित करता है, तो इन चीज़ों की स्टडी की जाती है। ठीक है, तो in this there is a discussion of the beauty express by the artist creation composition. इसमें कलात्मक कृतियों, रचनाओं आदि से अभिव्यक्त होने वाले सौंदर्य का विवेचन होता है। Its main purpose is to discuss the joyful feeling that comes in our mind after seeing a beautiful object. कि किसी भी सुंदर वस्तु को देखकर हमारे मन में जो आनंददायी अनुभूति होती है हमें, उसका विवेचन करना ही इसका मुख्य उद्देश्य होता है। ओके, तो aesthetic is the philosophy of art. तो सौंदर्य शास्त्र कला का दर्शन है। This is the science of beauty, यह सौंदर्य का विज्ञान है। इस, तो इस वीडियो लेक्चर में हमने branchesofphilosophy की बात की कि there are five branches of philosophy. First, uh, जो है, uh, एपिस्टेमोलॉजी, जिसमें हम, uh, नॉलेज की स्टडी करते हैं, स्टडी ऑफ नॉलेज। फिर हमने मेटाफिजिक्स की बात की, स्टडी ऑफ रियलिटी। फिर हमने एथिक्स की बात की कि इसमें किस चीज़ की स्टडी की जाती है, वैल्यूज़ की, ठीक है, ह्यूमन बिहेवियर, ह्यूमन हैबिट्स की, अ, बात की जाती है। फिर हमने लॉजिक की बात की कि लॉजिक की क्या इंपॉर्टेंस है। और उसके बाद फिर हमने एस्थेटिक्स की बात की, सौंदर्य शास्त्र की बात की। तो ये सारी philosophy की ब्रांचेस हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको philosophy की जो अलग-अलग ब्रांचेस हैं इसके बारे में आपको पता चल गया होगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर कमेंट करके अपनी फीडबैक अपना दीजिए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।